आज के टॉपिक में हम बात करेंगे EM wave theory. EM wave theory का मतलब क्या है? बेसिकली इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी। ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव थ्योरी इसको सबसे पहले जो दिया वो दिया जेम्स जेम्स क्लार्क मैक्सवेल ने। कब? 1864। सबसे पहले इस थ्योरी को जे सी मैक्सवेल, ठीक है, या सिंपली मैक्सवेल भी आप कह सकते हो, पूरा नाम था जेम्स क्लार्क मैक्सवेल, आप इसको मैक्सवेल कह सकते हो। मैक्सवेल ने ये थ्योरी दी जिसको हम बोलते हैं EM wave theory, electromagnetic wave theory. इसके अंदर उसने चार पोस्टुलेट्स दिए, ठीक है, इसने दिए टोटल अपने फोर पोस्टुलेट्स। पोस्टुलेट्स मतलब पॉइंट्स, उसने मेन जो पॉइंट्स उसने दिए वो क्या थे इस थ्योरी के। सबसे पहले तो उसने कहा कि अगर हम किसी भी सोर्स में से लाइट बाहर निकाल रहे हैं, अगर कोई लाइट किसी सोर्स में से बाहर निकल रही है तो वो सोर्स उसको कॉन्टिन्यू वेव की फॉर्म में एमिट करेगा। ठीक है, अगर कोई बल्ब ले रहा हूं, अगर सिंपल वर्ड्स में बताऊं, अगर एक सोर्स लेता हूं तो वो एक लाइट जो एमिट करता है वो एक कॉन्टिन्यू रेडिएशन, कॉन्टिन्यू वेव्स की फॉर्म में ही इसको एमिट करेगा। ठीक है, ये क्या होगी मेरी कॉन्टिन्यू स्पेक्ट्रम। ठीक है, उसने पहले पॉइंट में अपने क्या एक्सप्लेन किया कि अगर मैं किसी, जैसे मैं एग्जांपल ले रहा हूं बल्ब की, बल्ब के अंदर लाइट आती कहां से है, इलेक्ट्रिसिटी लाइट कैसे जनरेट कर सकती है, इस चीज को इसने देखा। इसने क्या कहा कि बल्ब के अंदर क्या प्रेजेंट है, बल्ब के अंदर एक फिलामेंट प्रेजेंट है। ठीक है, आपने कई बार बल्ब देखा होगा जो पुराने टाइम पे चलते थे, आजकल तो सी एफ एल वगैरह चलती हैं या एल ई डी बल्ब चलते हैं, पहले चलते थे वायर वाले, जिसके अंदर क्या होती थी, पतली सी टंगस्टन वायर प्रेजेंट थी, जिसका काम क्या होता था कि जब उसमें से करंट फ्लो करता है तो due to heating effect current किसी चीज को गर्म कर देता है, तो इस वायर के गर्म होने पर ये अपने में से क्या करती है, रेडिएशन बाहर निकालती है, और वो भी कैसी रेडिएशन, कॉन्टिन्यू रेडिएशन बाहर निकालती है। कॉन्टिन्यू रेडिएशन बाहर निकलती है तब जब उसमें से कोई क्या निकल रही हो, वेव निकल रही हो। इसने इस चीज़ को अपने पहले पोस्टुलेट में एक्सप्लेन किया कि कोई भी सोर्स जो है वो लाइट को in the form of continue waves ही बाहर निकालता है, सबसे पहले पॉइंट में। दूसरे पॉइंट में इसने कहा कि कोई भी रेडिएशन अगर मैं ले लूं तो उसके अंदर दो कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं। Any radiation is made up of two components, ठीक है, जिसमें से एक कंपोनेंट होगा इलेक्ट्रिक फील्ड वाला, तो दूसरा कंपोनेंट होगा मैग्नेटिक फील्ड वाला, ठीक है। लाइट कहते हैं कि ये मैक्सवेल ने कहा कि रेडिएशन जो है बेसिकली दो कंपोनेंट्स की मिलके बनी होती है। वो जो दो कंपोनेंट है उनमें से एक कंपोनेंट का नाम इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसको ई वेक्टर के नाम से लिखा जाएगा, दूसरा जो है वो मैग्नेटिक कंपोनेंट है जिसको एम वेक्टर या बी वेक्टर से लिख देते हैं, ठीक है। अब इसको मैं रिप्रेजेंट करूं तो कैसी है वेव, एक एक वेव को रिप्रेजेंट करें तो वेव कुछ दिखने में ऐसी है, ठीक है। एक वेव के दो कंपोनेंट जो हैं दोनों एक दूसरे से क्या है, mutually perpendicular to each other and also perpendicular to the direction of the propagation of the wave. Means ये दोनों कंपोनेंट जो हैं एक दूसरे से क्या है, परपेंडिकुलर, और ये डायरेक्शन वेव किधर जा रही है इससे भी क्या है, परपेंडिकुलर। तो इसके लिए सबसे बेहतर रहता है हम ऐसे तीन सिस्टम का कार्टेशियन कोऑर्डिनेट यूज करें। तो कैसे वेव शो कर सकते हैं, ठीक है, ये मेरी हो गई एक कंपोनेंट्स, ये दूसरे कंपोनेंट, ठीक है। अगर इसको मैं शो करूं, मान लो मैं कहता हूं कि इधर मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड वाला कंपोनेंट है, means along Y axis, along Z axis मेरा मैग्नेटिक फील्ड वाला कंपोनेंट है, ठीक है, अलोंग जेड एक्सिस, और अलोंग एक्स एक्सिस मैं लेट कर लेता हूं कि मेरी क्या है, direction of propagation of wave. Means मेरी वेव इस साइड पे means along the X axis move कर रही है। तो क्या होगा, ऐसे कंपोनेंट्स मैं इसमें रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। ये मेरे हो गए इलेक्ट्रिक वाले, ये मैं जितने भी अभी शो कर रहा हूँ ये मेरे कौन से कंपोनेंट्स हैं, ये मेरे इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स हैं।
ठीक है, और ये मैं रेड पेन से शो कर रहा हूँ इसको मैग्नेटिक वाले। ठीक है, ये हमारे दो कंपोनेंट्स हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो मेरे जितने भी ये ब्लू वाले कंपोनेंट है, मींस इसको मैं बोलूँगा इलेक्ट्रिक वाले, ये जो मेरे इलेक्ट्रिक फील्ड वाले कंपोनेंट्स हैं मेरे सभी क्या हैं इस लाइन के, मींस वाई एक्सिस के क्या है पैरेलल। ठीक है, ये सारे, ये, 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 ये और ये, ये सारे क्या हैं इस एक्सिस के पैरेलल हैं। ठीक है, आप जो सा मर्जी देख लिए। और ये मेरे रेड वाले जितने भी हैं, ये वाला, ये, ये, ये जितने भी रेड वाले हैं वो मेरे इस एक्सिस के पैरेलल है। ठीक है, मीन्स मेरी जेड एक्सिस के पैरेलल है, जो मैग्नेटिक एक्सिस है उसके पैरेलल है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये मेरे तीन कंपोनेंट हो गए, इलेक्ट्रिक वाला, मैग्नेटिक वाला और डायरेक्शन वाला। ठीक है, इलेक्ट्रिक, मैग्नेटिक और डायरेक्शन, ये तीनों क्या एक दूसरे से क्या हो गए, तीनों एक दूसरे से क्या है, mutually perpendicular to each other. ठीक है, किस, ये हमें सबसे पहले क्या बताया मैक्सवेल ने कि लाइट दो कंपोनेंट्स की मिलके बनी होती है। अब तीसरे पोस्टुलेट में, तीसरे पोस्टुलेट में उसने क्या कहा कि किसी भी रेडिएशन के अंदर अगर कोई रेडिएशन जो है अगर वो वेव करेक्टर फॉलो कर रही है, ठीक है, अगर वो वेव करेक्टर को फॉलो कर रही है तो उसकी ट्रैवलिंग स्पीड, जो उसकी वेलोसिटी होगी ट्रैवल करने की, ट्रैवल वेलोसिटी जो होगी वो कितनी होगी, same as that of light, जैसे three into ten raise to power eight metre per second. ठीक है, मीन्स कहने का सिंपल वर्ड का मतलब क्या है कि रेडिएशन चाहे जो मर्जी हो उसकी वेलोसिटी अप्रॉक्सीमेटली, बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं लिख सकते यहाँ पर, मैं अप्रॉक्सीमेटली कह रहा हूँ कि अप्रॉक्सीमेटली या nearly three into ten raise to power eight metre per second होगी। ठीक है, कुछ केसेस में ये थोड़ी सी कम हो जाती है बट ज़्यादा इससे नहीं कभी भी नहीं होती। ठीक है, मैक्सिमम वैल्यू ये होगी three into ten raise to power eight metre per second, but थोड़ी बहुत ही किसी केसेस में ये थोड़ी बहुत ही कम भी हो सकती है। ठीक है, इस तरह से आ गया इसका तीसरा पोस्टुलेट। चौथे पोस्टुलेट में इसने क्या कहा कि किसी भी तरह से अगर कोई वेव फॉलो कर रही है तो वेव को, wave do not need material medium for their propagation. ठीक है, waves do not need any material medium for their propagation. इसका मतलब ये हो गया कि वेव को ट्रेवल करने के लिए किसी भी तरह से कोई मीडियम नहीं चाहिए। कुछ वेव्स ऐसी होती हैं जिनको मीडियम्स चाहिए होते हैं, जैसे साउंड वेव। आपको साउंड वेव के बारे में बता रहा हूँ कुछ, वैसे तो इस चैप्टर में नहीं है, थोड़ा सा हट गई है, बट फिर भी आपको थोड़ी नॉलेज दे रहा हूँ साउंड वेव के बारे में। साउंड वेव ऐसी वेव है जिसको मटेरियल मीडियम चाहिए होता है। अगर मान लो कि हम यहाँ पर बोल रहे हैं, अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ तो आप मेरे को सुन पा रहे हो। क्यों सुन पा रहे हो? क्योंकि मेरे मुंह से जो साउंड वेव निकल रही है वो मीडियम के अंदर ट्रैवल करते हुए मेरे फ़ोन तक पहुंच रही है, तो आपके फ़ोन से आप तक पहुंच रही है। ठीक है, मीन्स उसको लिए साउंड वेव का ट्रैवल करना मीडियम के द्वारा ज़रूरी है। अब क्या है कि मान लो मैं क्या करता हूँ, मैं इसी फ़ोन को लेकर आउटर स्पेस में चला जाता हूँ। आउटर स्पेस में चले जाऊँ, यहाँ पर कुछ कोई मीडियम नहीं है, कुछ नहीं है, तो क्या होगा, वहाँ पर एक मीडियम ना होने के कारण साउंड वेव क्या करती है, एक पार्टिकल से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, चौथे से पांचवें, इस तरह से ट्रेवल करती है। अगर रास्ते में पार्टिकल्स ही गायब कर दूं तो साउंड वेव ट्रेवल नहीं कर पाएगी। अगर मैं बाहर मोबाइल लेके चला जाऊं अपना, तो मेरी साउंड वेव आएगी ही नहीं, मेरी साउंड वेव बिल्कुल गायब हो जाएगी, मैं सिर्फ बोल ही नहीं पाऊंगा। ठीक है, ऐसा क्यों? क्योंकि उसके लिए उसको मीडियम चाहिए। बट जो लाइट वेव है, जो रेडिएशन, जो वेव करेक्टर वाली होती है, उसको मीडियम नहीं चाहिए। जैसे लाइट है, लाइट को कोई मीडियम नहीं चाहिए। जैसे सन से, सन से लाइट हम तक पहुंच रही है, इसको कोई मीडियम नहीं चाहिए पहुंचने के लिए। These are the EM wave theory postulates.